नमस्कार आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों, आप लोगों का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, एक बहुत बड़ी जो है कि खबर निकल कर आ रही है। तो आइए हम इसको देखते हैं। जैसा कि हम आपको बता दें कि मुख्यमंत्री का बयान का जो है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा जो है कि विरोध किया गया है। साथ ही साथ जो है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएँ जो है कि मुख्यमंत्री पे और सरकार पे जो है कि आरोप लगाते हुए नारेबाजी भी की हैं। तो आइए हम इसको पूरे विस्तार से देखते हैं। उससे पहले आप हमारे वीडियो को अगर लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। आइए हम आपको सीधा खबरों की तरफ ले चलते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पे हेडलाइन दिख रहा होगा कि आंगनबाड़ी वर्करों का लघु सचिवालय पे प्रदर्शन। तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा जो है कि लघु सचिवालय पे प्रदर्शन किया गया है। तो आइए इसको देखते हैं। ये जो है कि हेडलाइन सिंपल तो दिख रहा है, लेकिन इसके पीछे छुपी हुई राज को जो है कि हम देखते हैं इसके पीछे क्या छुपी हुई राज है। जैसा कि हम आपको बता दें कि मुख्यमंत्री के द्वारा जो है कि बयान दिया गया है, उस पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएँ जो है कि प्रदर्शन भी की हैं और जो है कि उसका विरोध भी किए हैं। तो आइए हम इसको पूरे विस्तार से देखेंगे। जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि कैथल आंगनबाड़ी वर्कर एवं हेल्पर यूनियन ने मंगलवार को मांगों को लेकर जो है कि प्रदर्शन किया। इसी दौरान जिले भर की आंगनबाड़ी वर्कर जो है कि शामिल हुई। प्रदर्शन के दौरान सुबह के समय सभी आंगनबाड़ी वर्कर जिला सचिवालय के मुख्य पार्क के पास बने पार्क में एकत्रित हुई। इस दौरान वर्करों व हेल्परों ने सरकार पर उनकी मांगें पूरी न करने का आरोप लगाया, जमकर नारेबाजी भी की। मांगों के समर्थन में सभी आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद भी जो है कि रखा गया। तो जैसा कि हम आपको बता दें कि मांगों के समर्थन में सभी आंगनबाड़ी केंद्रों को जो है कि बंद रखा गया है। उसके बाद जो है कि आगे हम आपको बता दें कि प्रदर्शन की अध्यक्षता यूनियन की राज्य महासचिव शकुंतला शर्मा व जिला प्रधान राजवाला ने और मंच संचालन जिला सचिव नीतू ने किया। वहीं पर प्रदर्शन को सीटू के जिला कैशियर जयप्रकाश शास्त्री ने संबोधित किया। उन्होंने कहा कि हरियाणा में भी आंगनवाड़ी वर्कर हेल्पर को ग्रेचुइटी सुप्रीम कोर्ट का आदेश हो चुके हैं, उसे लागू किया जाए। तो वहाँ पे जो है कि कहा गया कि जो हाई कोर्ट के द्वारा जो है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आदेश जारी किया गया है कि आंगनबाड़ी वर्करों को जो है कि ग्रेचुइटी दी जानी चाहिए, उसको जो है कि हरियाणा सरकार जो है कि लागू करे। उसके बाद जो है कि आंगनबाड़ी वर्कर की राज्य महासचिव शकुंतला ने संबोधित करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री ने पलवल में एक गांव में ग्रामीण को संबोधित करते हुए कहा कि कौन-कौन चाहता है कि आंगनबाड़ी बंद हो। मुख्यमंत्री की इस टिप्पणी की यूनियन जो है कि निंदा करती है। तो जैसा कि हम आपको बता दें कि मुख्यमंत्री द्वारा जो है कि एक ग्रामीण में जो है कि संबोधित करते हुए ग्रामीणों से जो है कि उन्होंने पूछा और जो है कि जानना चाहा जी किनकी किनकी राय है जो है कि जो आंगनबाड़ी केंद्रों को जो है कि बंद कर दिया जाए। ये जो है कि आप लोग अपनी राय जो है कि बताएं। तो हम आपको बता दें कि ये बंद करना तो काफ़ी यहाँ पे मुश्किल दिख रहा है, क्योंकि जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएं होती हैं वो जो है कि सरकार की जो योजनाएं होती हैं चलाई जाती हैं, जो योजनाएं उसको जो है कि ज़मीनी स्तर पर घर घर तक पहुंचाने का काम आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएं ही करती हैं। अगर आंगनबाड़ी बंद हो जाएगा तो सरकार की योजनाएं को जो है कि प्रचार प्रसार कौन करेगा और जो है कि जन जन तक पहुंचाने का काम करेगा कौन करेगा। तो यहाँ पे आंगनबाड़ी केंद्र जो है कि बंद होना जो है कि मुश्किल तो दिखा गया है, लेकिन यहाँ पे मुख्यमंत्री द्वारा जो है कि ये टिप्पणी की गई है और जो है कि वहाँ के लोगों से जो है कि ये पूछा गया है कि आंगनबाड़ी केंद्रों को जो है कि बंद किया जाए या नहीं किया जाए। इस पे जो है कि यूनियन द्वारा जो है कि निंदा की गई है इस टिप्पणी पे मुख्यमंत्री की। उसके बाद जो है कि महासचिव शकुंतला शर्मा ने कहा कि कभी प्ले स्कूल का नाम देकर तो कभी बाल वाटिका शुरू करके सरकार आंगनबाड़ी सेंटर का अस्तित्व जो है कि ख़त्म करना चाहती है, इसे सहन नहीं किया जा रहा किया जाएगा। यूनियन ने मांग की कि 2012 में आंगनबाड़ी सेंटर में रजिस्टर नहीं दिए जा रहे थे, वे दिए गए थे, वे दिए जाएं और ईंधन का पैसा जो है कि भी मिले, वहीं वर्दी की राशि भी दी जाए, आंगनबाड़ी सेंटर का बढ़ा हुआ किराया भी जो है कि लागू किया जाए। तो इस तरह से जो है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा मुख्यमंत्री पे और सरकार पे जो है कि वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए वहाँ पे सरकार के खिलाफ और मुख्यमंत्री के खिलाफ जो है कि नारेबाजी भी की है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का कहना ये है कि महंगाई को देखते हुए हमारे मानदेय में जो है कि वृद्धि किया जाए और सेवा शर्तों में जो है कि सुधार किया जाए। उसके बाद जो है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का ये कहना है कि जो बढ़ा हुआ किराया है वो जो है कि लागू किया जाए। उसके बाद जो है कि उनकी वर्दी की जो राशि है उसको जो है कि दिया जाए। जो भी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का मानदेय है उसको भी जो है कि समय से देने का काम किया जाए। जैसे अन्य कर्मियों का एक जो है कि समय रखा गया है कि इतने तारीख को जो है कि उनका मानदेय जो है कि उनका वेतन उनके खाते में चला जाता है, वैसे आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए भी एक समय सीमा होनी चाहिए, उस समय पे उनका जो है कि मानदेय उनके खाते में चला जाना चाहिए। तो इस तरह से जो है कि योजनाएं सरकार के तरफ से जो है कि लागू की जानी चाहिए आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए भी। तो इस तरह से हम आपको बता दें कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएं जो है कि सरकार के खिलाफ और मुख्यमंत्री के खिलाफ एकत्रित होकर जो है कि सचिवालय पे सचिवालय के सामने जो है कि विरोध प्रदर्शन किए हैं। तो ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए हरियाणा से बड़ी खबर निकल कर आ रही थी, जो कि हम आपको पूरे विस्तार से दिए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।